मार्क सिर्समाह में सुकल पक्ष की पंचमी तिथी को विवा पंचमी की रुप में मनाया जाता है धार्मिक मान्यताओं के नुसार इस दिन माता सिता का विवा भगवान राम के साथ हुआ था विवा पंचमी माता सीता और भगवान राम की वर्सगाड की रुप में मनाई जाती है इस सुभ मौके पर भगवान राम और माता सीता की पुजा की जाती है और राम विवा का आयूजन किया जाता है मानेता है कि ऐसा करने से सुखी विवाहिक जीवन का आशिरवाद प्राप्त होता है सुहागन महिलाओं को अमर सुहाग का और फुवारी करन्याओं को मन चहावर प्राप्ती का आशिरवाद प्राप्त होता है आईए जानते हैं, दोहजर पचिस में विवा पंचमी कब है, पुजा का शुब मुहरत क्या होगा, पंचमी तिथी कब से कब तक रहेगी, पुजा विदी और पुजा महत्व क्या होगा विवा पंचमी के दिन सुबब ब्रम मुगरत में उठकर असना नादे से निर्वेत होकर स्वक्ष वस्तर धारन करें और वर्थ का संकर्प करें एक छोटी चोंकी पर लाल या पीले रंग का वस्तर विछाएं, माता सीता भगवान राम की प्रतिमा या फिर तस्विर इस्तापित करें, इसके बाद गनेश जी का ध्यान करते हुए पुजा को आरंभ करें माता सीता भगवान राम समेत सभी देविदेताओं को फल, फूल, दोबधीप और निवेद अपित करें भगवान राम और माता सीता को पीले रंग का माला पहनाएं, उनकी विधिविदान से पुजा करें, आरती उतारें और भोग लगाएं अंत में पुजा के दोरान हुई गलती के लिए छमा मांगे, परिवार के सभी सदस्यों के वीच प्रसाद वितरन करें और माता, सीता और भगवान राम का आशिरवाद प्राप्त करें विवाद पंचमी वाले दिन घर में रामचर रित्रमानस का पाट अवश्य ही कराना चाहिए, इससे घर में शुक और सम्रेदी आती है आईए जानते हैं, दोहजार पच्चिस में विवाद पंचमी कब है पंचमी तिती सुरु होगी 24 नॉउंबर दोहजार पच्चिस को रात 9.25 मिनट से और पंचमी तिती का समापन होगा 25 नॉउंबर रात 3.10 बच कर 5.25 मिनट पर उदियातिति के अनुसार विवा पंचेमी 2025 में 25 नवंबर दिन मंगलवार को रखा जाए रहे